जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें RPF RPF के तरफ से अठारह हजार नौ सौ पंचानवे, यहां पर आप सभी को बता दें नौ सौ पंचानवे यानी अठारह हजार नौ सौ पंचानवे पदों पर जो है भर्ती का Officially नोटिस जारी कर दिया गया है। जी हां, आप सभी को बता दें कि RPF के तरफ से अगर आप भी RPF में जाना चाहते हैं, RPF भर्ती को ज्वाइन करना चाहते हैं तो RPF के Officially वेबसाइट पर यह नोटिस जारी किया गया है। और यहां पर आप सभी देख सकते हैं, आप सभी को बता दें जो ये नोटिस है ये शॉर्ट नोटिस है, अभी फुल notification जारी नहीं किया गया है, केवल शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है। तो यहाँ पर देख लीजिए जो नोटिस है क्या है, इसमें दिया गया है government of India ministry of railway. जैसे कि आप सभी को पता है कि जो RPF की वैकेंसी होती है वे रेलवे विभाग के अंतर्गत आता है। हम आप सभी को पहले भी बता चुके हैं कि RPF की भर्ती होने वाला है, जैसे कि अगर आप हमारे सब्सक्राइबर होंगे तो आपको पता होगा पहले से। रेलवे बोर्ड यहाँ पर देख सकते हैं employment notice number constable RPF ग्यारह दो हज़ार बीस, ग्यारह ऑब्लिक दो हज़ार बीस दिया गया है। और यहाँ पर आप सभी देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया है recruitment of constable in railway protection force यानी कि RPF, railway protection force and railway protection special force यानी आरपीएसएफ, यानी कि दो पोस्ट पर आपकी भर्ती होने वाला है। पहला है RPF और आरपीएसएफ के तरफ से ये भर्ती जो है जारी किया गया है इन लेवल थ्री, यानी कि आपका थर्ड लेवल का जो है वेतन मिलेगा जो इक्कीस हजार सात सौ रुपया आपका रहेगा। यहाँ पे जो ये नोटिस जारी किया गया है एक दिसंबर 2020 को जारी किया गया है, जैसे कि आप सभी देख भी सकते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट को लगता है कि कहीं ये फेक तो नहीं है, तो ये आप सभी देख लीजिए, ये जो है एक दिसंबर को नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं date of releasing full officially notification first week of January 2021, यानी कि आपका जो नोटिस है, आपका फुल notification जो है जनवरी 2021 के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। यानी कि एक जनवरी से लेकर सात जनवरी के बीच आपका notification जो है चला आएगा 2021 में RPF का। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, इस लाइन को पढ़ लीजिए अगर आपको विश्वास नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये हम नहीं बल्कि RPF के तरफ से ये नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं application are to be submitted online through Indian railway website only, no other mode of submission of application, any attempt to submit more than one application by a candidate. और यहाँ पर देखिए वैकेंसी डिटेल के अंतर्गत क्या बताया गया है, the group of zonal railway And RPSF vacancy invite अठारह हज़ार नौ सौ पंचानवे, अठारह हज़ार नौ सौ पंचानवे पोस्ट है यहाँ पे, अठारह हज़ार नौ सौ पंचानवे post male and female, male और फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी है। और यहाँ पे कांस्टेबल, कांस्टेबल की भर्ती आपका इसमें बताया गया है, एएसआई के बारे में इसमें नहीं बताया गया है, केवल कांस्टेबल के बारे में बताया गया है। हालांकि फुल notification आने के बाद क्लियर पता चलेगा। तो ये तो आप सभी देख लिए कि आपकी भर्ती जो है आने वाला है जनवरी के फर्स्ट वीक में। यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी जनवरी के फर्स्ट वीक में जो है आपका भर्ती क्लियर हो गया है, जनवरी के फर्स्ट वीक में आपका आएगा ही आएगा। अब बात कर लेते हैं इस भर्ती की जो है कंप्लीट डिटेल के बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो ये वैकेंसी होने वाला है ये कांस्टेबल का रहेगा और इस भर्ती के अंतर्गत आपका टोटल पोस्ट अठारह हज़ार नौ सौ पंचानवे है, मेल फीमेल दोनों के लिए है। कांस्टेबल आपका पोस्ट रहेगा, एएसआई के बारे में अभी नहीं बताया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका age limit रहेगा अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष। अगर आप जनरल से हैं तो अठारह से पच्चीस, और अगर आप एस सी एस टी से है तो आपको पाँच वर्ष का छूट, और ओबीसी से है तो तीन वर्ष का आपको छूट मिलेगा। यानी कि अगर आप अठारह से पच्चीस जो है जनरल के लिए, और यहाँ पे आपका अठारह से अट्ठाईस वर्ष जो हो जाएगा ओबीसी के लिए, और अठारह से लेकर तीस वर्ष एससी एसटी के लिए। तो ये आप सभी देख सकते हैं। अगर आपका एज, और आपका एज काउंट किया जाएगा एक दो दो हज़ार इक्कीस के अनुसार, एक फरवरी 2021 के अनुसार आपका एज काउंट होगा। यानी कि एक दो दो हज़ार इक्कीस तक आपका मिनिमम अठारह वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम जो है, अगर आप जिस तरह देख सकते हैं जो कंडीशन दिया गया है छूट के अनुसार, अगर आप है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एज में कंफ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो केवल टेंथ पास मांगा गया है। आप किसी भी राज्य से हैं, केवल टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पे स्केल आप सभी को बता दिए। यहाँ पे इसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है, सबसे पहले सीबीटी होगा, उसके बाद पीईटी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जाम यहाँ पे होगा। सॉरी, यहाँ पे सबसे पहले आपका मेडिकल होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पे एस सी एस टी को अढ़ाई सौ रुपया एप्लीकेशन फी लगेगा और ओ बी ऑल कैंडिडेट के लिए यानी कि एस सी एस टी को छोड़कर जनरल और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपया लगेगा और चार सौ रुपया आपको जो है सीबीटी एग्जाम अगर आप दे देंगे उसके बाद आपको अकाउंट में भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये डिटेल है और इसकी ऑनलाइन अप्लाई का डेट तो आप सभी को पहले भी हम बता चुके हैं, एक जनवरी से आपका ऑनलाइन अप्लाई जो है शुरू होने की संभावना है, क्योंकि जिस तरह से notification में बताया गया है, लेकिन हम क्लियर अभी नहीं बता सकते हैं क्योंकि उसमें बताया गया है फर्स्ट वीक, फर्स्ट वीक जो है उसमें बताया गया है notification में। तो आपका संभावना है कि एक जनवरी से शुरू हो सकता है आपका ऑनलाइन अप्लाई और लास्ट डेट आपका तीस जनवरी 2021 तक रहेगा। तो दोस्तों यही थी अपडेट, I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। और आप सभी को बता दें कि इस पर मैं एक और वीडियो बना दूंगा आप सभी के लिए कंप्लीट, अगर आप सभी को कोई भी कंफ्यूजन है तो। तो आप सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए kp study point को। और आप सभी को बता दें कि जो ये भर्ती है RPF, RPF की जो ये भर्ती है कांस्टेबल के लिए, इसकी क्लास भी आप सभी को हम अपने दूसरे चैनल पर शुरू करेंगे जिसका नाम है KP point, KP point नाम है। और ये चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी हमारे दूसरे चैनल को जाकर भी SUBSCRIBE कर लीजिए जिसका नाम KP POINT है। आप सभी उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और उसे SUBSCRIBE कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भी आप सभी को क्लास चलेगा RPF का जो 2021 की भर्ती है। तो अगर आप भी क्लास करना चाहते हैं RPF की तो नीचे दिए गया जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर SUBSCRIBE उसे कर। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आप क्लास जो है रेगुलर करना चाहते हैं, यानी कि इसकी तैयारी करना चाहते हैं, इस भर्ती का जो है तैयारी करना चाहते हैं, तो आप सभी जो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है KP POINT YouTube channel का, तो आप सभी उसे SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लास जो है बहुत जल्द आप सभी का शुरू हो जाएगा। तो अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं तो उसे SUBSCRIBE कीजिए। और साथ ही साथ अगर आप हमसे Contact करना चाहते हैं, यानी कि बात करना चाहते हैं, तो Instagram पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। Instagram पर आप मैसेज कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Kp study point Instagram ID है, यहाँ पर, यहाँ से आप हमसे बात भी कर सकते हैं। kp study point जो है Instagram की आईडी है। तो अगर आप बात करना चाहते हैं तो नीचे लिंक है, आप जाइए और वहाँ से Contact कर सकते हैं आप हमसे। तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा मौका है RPF की ये भर्ती, और जो भी स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं वे तैयारी अपनी अभी से ही शुरू कर दे। और इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें आपके बेस्ट बुक, कौन से बुक आपको पढ़ना है, कैसे तैयारी करना है।